अगला कोशन है यहां पर एक इन में से कौन सी बास्ति मचली नहीं है तो यहां पर जो सही बिकल्फ हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्फ डी स्टारफिश जो मचलियाओं में गियने जाते हैं उसमें है इल, शार्क और सी हॉर्स अगला कोशन है दो चाए या कॉफी के बहुतायत उप्योग में से कौन सी कमी हो जाती है अगर चाए और कॉफी को जादा यूज़ करते हैं तो उसे कौन सी कमी हो जाती है उसे देख लेते हैं तो यहां पर सही बिकल्फ हो जाएगा विटामिन वीट्वेलेफ अगला कोशन ह इन में से कौन सी सबसे ज़्यादा मीठी शरक रहा है तो यहाँ पर जो तीन का सही बिकल्प हो जाएगा बिकल्पटी फ्रक्टोज अगला कोशने चार हीमोगलोबिन एक मुख्य घटक है इसका तो बताना है कि हीमोगलोबिन किसका मुख्य घटक है तो यहाँ पर चार का सही बिकल्प हो जाएगा लाल रक्त करिकाओं का अगला कोशने कौन एक ग्रंथी नहीं है तो यहाँ पर ग्रंथियां दी गई है कुछ तो इनुने से बताना है कि कौन सी ग्रंथी नहीं होगी तो वो हो जाएगा बिकल्प भी अमाशे को छोड़ बाकी सभी ग्रंथियां है थाइराइड यकरित और अगनाशे ये सभी ग्रंथियां है अगला कोशन है प्रोटिन की कमी से कौन सी बिमारी होती है तो यह होती है कवाशी और कार जो यह बिमारी है कवाशी और कार तो यह बिमारी प्रोटिन की कमी से हो जाती है अगला है इन में से कौन सी संक्रामक बिमारी है तो यहाँ पर सही बिकलब हो जाएगा साथ का डिप्थिरिया जो डिप्थिरिया है यह एक संक्रमित बिमारी है अगला कोशने ताप प्रतीपन होता है तो यह किसे की द्वारा होता है तो यहाँ पर हो जाएगा विकल्फि दाटस्थ दशार की कारणे C सही विकल्फ हो जाएगा यहाँ पर अगला कोशने सिंदू घाटी के लोगों के बियस्पारिक सबंथ रहे तो बताना है किस देश के लोगों के साथ चिंदु घाटी के लोगों का ब्यापारिक सिबंध होता था तो यहाँ पर जो सही बिकल्फ हो जाएगा तो यह हो जाएगा बिकल्फटी मेसोपटामिया अगला कोशने ब्रामन पुस्तकों का सिबंध है तो यह हो जाएगा कर्मकांडों के साथ जो ब्रामन पुष्टके हैं वो कर्मकांसेश वंदी थी B यहाँ पर सही विकल्फ हो जाएगा अगला कोशने 100 इसमें पूछा गया है भगबान बुद्ध का जनम कहां पर हुआ था तो यह हुआ था विकल्पडी लुंबनी में अगला कोशने 101 प्रथम जैन संगती कहां पर हुई थी तो यह हुई थी आपकी पाटले पुत्तर में यहाँ पर सही विकल्फ हो जाएगा C अगला कोशने शक्समराज्जी को अंततर इन्होंने उखाड फ्यंका था तो यह कौन थे तो यह थे विकल्फ सी गौत्मी पुत्र शतकर्णी C सही विकल्फ हो जाएगा 102 का अगला कोशने 103 खारवेल ने शाषन किया था तो बताना है कि खारवेल ने कहां पर शाषन किया था तो यह किया थे नोने कलिंग में बरतमार में कलिंग को उरिसा कहा जाता है अगला कोशने 104 बातापी राजधानी थी तो बताना है कि बातापी जो राजधानी थी किस समराज़े की थी तो यह थी चालुक्यों की राजधानी बातापी थी अगला कोशने 105 इसमें पूछा गया है बाजार नियंतरन मद्धेकालिन भारत में प्रतम बारकिस के दुवारा किया गया था तो ये किया गया था लाउदिन खिलजी के दुवारा ये सही भी गल्फ हो जाएगा यहाँ अगला कुछने कवीर इनके शिश्य थे तो बताना है कि जो महत्मा कवीर थे किसके शिश्य माने जाते हैं तो ये माने जाते हैं रामानंद की तो कई बार ये प्रेशन भी बन सकता है कि जो रामानंद की शिश्यों के संगे कितनी थी तो ये थी बारा और इसमें जो परमुक भक्त थे रामानंद की उनमें कवीर थे रायतास थे पीपा थे धन्ना थे इतियादी इनके परमुक शिश्यों में से एक थी अगला कुशन है 107 बहमनी समराज्जी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी तो ये की गई थी बिकल्ब D हसन अली की द्वारा D सही बिकल्ब हो जाएगा यहाँ पर 107 का अगला कुशन है 108 गुरू गोबिन सिहां का जनम स्थान है तो जो गुरू गोबिन सिहां का जनम स्थान कहां पर है तो ये है बिहार के पतनामी 108 का सही बिकल्ब T हो जाएगा अगला कोशने 109 नियाय की जंजीर किसके द्वारा स्थापित की गई थी तो ये की गई थी आपके जहां की द्वारा 109 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशने 110 इसमें पूछा गया है भारत के लिए स्मुद्री मार की खोज सबसे पहले कब हुई थी तो ये हुई थी 110 का सही बिकल्ब B 1400 ठानुए में किसके द्वारा की गई थी बासकोडी गामा की द्वारा अगला कोशने 111 दिल्ली का लाल किला किसके द्वारा बनाए गया था तो ये बनाए गया था बिकल्ब D शाह जहां के द्वारा अगला कोशने तुलसी दास इनके समकालिन थी तो जो तुलसी दास थी ये थी आफके अकवर के समकालिन 112 का सही बिकल्ब यहाँ पर D हो जाएगा तो कई बारी ये प्रेशन भी पुछा जा सकता है कि जो तुलसी दास का समकालिन किस काल से था तो इनका समकालिन था भक्तिकाल या भक्ति आंदलोन में इने गिना जाता है उसी परकार कभीर भी होगे सूरदास होगे ये प्रमुख कवी हैं जिने भक्तिकाल के प्रमुख कवियों के दोर पर जाना जाता है अगला कुशन 113 भारत में गांदी जी का प्रतम अन्चन किस से सवन्दी था तो यहाँ पर 113 का सही विकल्ब हो जाएगा विकल्ब D अहम्दाबाद के मिल मजदूरों की हर्ताल से अगला कुशन 114 मुस्लिम लीग ने पहली बार भारत के विवाजन की मांग किस वर्ष की थी तो 114 का सही विकल्ब हो जाएगा D 1940 में हर्प निती किसके दौरा लाई गई थी तो यह लाई गे थी लौर्ड लहुजी के दौरा सी सही विकल्ब हो जाएगा अगला कुशन हिंद स्वराज के लेखक कौन है जो पुस्तक है हिंद स्वराज इसके लेखक होंगे MK गांदी प्रेशन है क्रिप्स मिशन किस के कारेकाल में भारत आया था तो यह आया था लौर्ड लिन लिथको के कारेकाल के समय प्रिप्स मिशन भारत आया था अगला कुशन है 118 भारत प्रतम महिला फिलम स्टार जो राज्य सवा के लिए नामित हुई थी या चैनित हुई थी कौन थी वे तो यहाँ पर 118 का सही बिकल्फ हो जाएगा ए नर्गिस्दत अगला कुशन है 119 किस राज्य से सबसे पहले प्रशने किस राज्य में सबसे ज़्यादा लोक सवा सदस्य आते हैं तो यह हो जाएगा बिकल्फ सी यूपी अगला कुशन है भारतिय संसद में शामिल है तो बताना है कि भारतिय संसद में कौन-कौन से सदस्य सामिल है या कौन-कौन से सदस्य शामिल है तो यहाँ पर सही बिकल्फ D हो जाएगा लोक सवा राज्य सवा और राश्टक्ती यह तीन भारतिय संसद के सितंब माने जाते हैं डी सही बिकल्प हो जाएगा यहां अगला कोशन है भारत के राष्टपती को किसके द्वरा पदमुक्त किया जा सकता है तो 121 का सही बिकल्प यहां पर डी हो जाएगा संसद के द्वरा अगला कोशने किस हाई कोट के अधिकार शित्र में अर्माचल प्रदेश आता है तो यह होगा गवाहाटी यहाँ पर सही बिकल्प ए हो जाएगा अगला कोशने भारत के समीधान की नौभी अंसुची को कौन से संशोधन द्वारा जोड़ा गया था तो 123 का जो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा बिकल्प ए प्रद्वल सन्शोधन की द्वारा अगला कोशने भारत का चुनाव आयोग इन मेंसे किस चुनाव को नहीं करवाता है तो यहाँ पर 124 का सही बिकल्प C हो जाएगा स्थान या निकाय के चुनाबों को अगला कोशने 125 इन में से कौन सा भारतिय संग का 25 राज्य बना है तो 125 का सही बिकल्प यहाँ पर हो जाएगा बिकल्प C गोवा अगला कोशने National Integration Counseling की अधिक्ष्टा करते हैं तो कौन करते हैं 126 का सही बिकल्प हो जाएगा परदाहन मंत्री अगला कोशन है इन में से क्या एक राज्य का मूलतत्व नहीं है तो यहाँ पर जो 127 का सही बिकल्प हो जाएगा D राष्टिता बाकि जो राज्य क्षेतर हैं सरकार है और संप्रभुता यह है अगला कोशन है बारतिय समीधान का कौन सा भाग कल्यानकारी राज्य की आदर्श को बनाता है या बताता है तो यहाँ पर जो 128 का सही बिकल्प हो जाएगा D राज्य के निती निदेशक सिधानत अगला कोशने राजी सवा की अधिक्तम संख्या कितनी है तो यहां पर 139 का सही बिकल्फ हो जाएगा D. 250 अगला कोशने कौन्सी याची का बिशेश रूप से भारतिय समिधान में नीहित नहीं है तो सही विकल्फ हो जाएगा बियाया देश का 130 का डी सही विकल्फ हो जाएगा अगला कोशने पंचाइती राज शामिल है तो ये किस में शामिल है तो 131 का सही विकल्फ हो जाएगा राजी सुची में अगला कोशने 133 भारत के महान या इबादी को किसके दुवारा नुक किया जाता है तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा राष्टपती के दुवारा 132 का यह सही विकल्प हो जाएगा अगला कोशने कौन सा गरह सबसे चोटा है तो यह बुद्ध हो जाएगा अगला कोशने 134 बसंत विशुव किस दिन होता है तो ये होता है 21 मार्च को 134 का सही विकल्प A हो जाएगा अगला कोशने जेट स्रीम पाई जाती है यहां तो बताना है कि जेट स्रीम कहां पर पाई जाती है तो 135 का सही विकल्प A हो जाएगा अगला कोशने 136, इन में से सबसे ज़्यादा नुक्तान दाई कौन सी पबने है या कौन सा तूफान है तो ये हो जाएगा विकल्प ए टॉर्नेडो इन में से कौन सी अबसाधी शेल नहीं है तो ये हो जाएगा असी ताशम विकल्प ए सही हो जाएगा अगला कुछने अप्रीका के उश्ल कटीवन दिये गास स्थल इस रूप से जाने जाते हैं तो ये गाने जाने जाते हैं सवाना की नाम से यहां पर सही बिकल्प भी हो जाएगा अलिफेंट अलिफेंटो दरा या अलिफेंट दरा कहां पर पाए जाता है तो यह है श्रिलंका में 149 का सही बिकल्प भी हो जाएगा आगे है बोलीबिया की राजधानी क्या है तो यह होगा बिकल्प डी लापाज अगला कुछने निपन नया नाम है यह जपान का नया नाम है सही बिकल्प यह हो जाएगा हिंद महासागर सबसे बड़ा दीप है किसका है बिकल्प यहाँ पर 142 का सही हो जाएगा मेडागासकर का आगे है इन में से कौन सी नकदी फसल नहीं है तो 143 का सही बिकल्प हो जाएगा सी जवार इटली का मुख्य अध्योगी की शहर कौन सा है तो इतली का जो मुख्य अध्योगी की शहर होगा तो यह होगा मिलान भी सही बिकल्प होगा 144 का आगे है 145 माओरी डैश की रहने वाले लोग हैं या निवासी हैं तो यह होगा निउजिलेंड के 145 का सही बिकल्प यह हो जाएगा आगे है फोर्विडन सीटी के नाम से किसे जाना जाता है तो यह होगा लहासा प्रत्म उपग्रह डैश के द्वारा प्रक्षिपित किया गया था USSR के द्वारा या बर्तमान रश्या के द्वारा कौन सी नदी बिवरंश गाटी से बहती है तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा 140 का तो वो हो जाएगा बिकल्प भी नर्मदा आगे है बहरत में सबसे उंचा जल्परपात कौन सा है तो यह हो जाएगा बिकल्प भी जोग आगे है भारत में ज़्यादातर बर्शा होती है तो ये होती है संबहनी है 150 का सही बिकल्प भी हो जाएगा आगे है बारत के सुदूरपुरब भाग में कौन सा राज्य स्थित है तो ये हो जाएगा रुणाचल परदेश सी सही बिकल्प होगा काजीरंगा राष्टी उध्यान कहां पर सित है तो ये बिकल्प डी असम्मे आगे है कौटिल ये द्वारा रिचित अर्शास्तर सवन्द रखती है किसके साथ राजकी शाषिन से सही बिकल्प भी हो जाएगा निस्पंद स्थिती एक ऐसी अवस्ता है जिसके गून है तो यहाँ पर 154 का सही बिकल्प हो जाएगा डी मुद्रस्फिती और बढ़ती बिरोजकारी से आगे है नवाड किसके बिकास से स्वन्दित है तो 155 का यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा कृशी एवं ग्रामिक शित्तर से 156 है यदि नकद कोशानुपात घटता है तो साक सेजिन होगा तो यहाँ पर 156 का सही बिकल्प हो जाएगा बढ़ेगा आगे है कराधान एक सादन है तो 157 का सही बिकल्प हो जाएगा यहाँ पर 20 और राजकोशिय निती का बेपार 6 इनके बीच अंतर है तो सही बिकल्प हो जाएगा देश का आयत और निर्यात से आगे हैं 169 भारत में नई आर्थिक निती किस बर्ष घुशित हुई थी तो 169 का सही बिकल्प हो जाएगा यहाँ पर 20 1991 में बेंकिंग इनमें से 21 किशितर के अंतरकत आता है तो यहाँ पर 160 का सही बिकल्प तरित्य किशितर हो जाएगा सी सही बिकल्प है बस्तू बीनेमे का अर्थ है तो यह बिकल्प भी बस्तूं की बस्तूं से अदला बदली आगे है 162 IMF का फुरून रूप क्या है तो यह हो जाएगा International Monetary Fund आगे है Interferon का Stensilation होता है इसकी प्रत्रिक्रिया में तो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा D Virus आगे है 164 MS Word क्या है तो जो MS Word होगा तो यह होगा आपका बिकल्प सी बर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्ट्वेर अगला कोशन है MS Word में क्लिप बोर्ड के बिशे में तब तक वही रहते हैं जब तक यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा बिकल्प D सभी बिकल्प आप दूसरा टेक्स कॉपी करते हैं आप दूसरा टेक्स कट करते हैं आप कंप्यूटर को शटडाउन करते हैं अगला कोशन है MS Word में शीमर, स्पार्कल टेक्स्ट, ब्लिंकिंग, ब्लेक ग्राउंट आदी को जाना जाता है तो यहां पर क्या होगा 167 का सही बिकल्प हो जाएगा भी टेक्स्ट इफेक्ट अगला कोशन है MS Word में अगर आपको टाइप फेस बदलने की जुरूत होती है तो आप कौन सा मेनू चुनेंगे तो यहां पर 178 का सही बिकल्प हो जाएगा फॉर्मेट आगे है MS Word के लिए एक डॉक्यूमेट में बदलाम करने के लिए आप क्या करोगे तो यहां पर 169 का सही बिकल्प हो जाएगा एडिट करेंगे आगे है MS Word में आप डॉक्यूमेट के लिए कितनी बार अलग अलग जगा तई कर सकते हैं तो यह होगा तीन बार